कोरोना जैसी महामारी जहां नित्प्रती अपना रूप बदल रहा है और मरीजों की संग्या भारी संख्या में बढ़ती जा रही है और सासन प्रशाशन भी अपने नए नियम हुआ कानून से लोगों को बचाने का जद्दो जहत कर रहे हैं तो जनता पर इसका कोई भी असर नहीं पढ़ रहा है जिले के अंतरगत आने वाला बाबु गंजुआ फूलपूर में निकला तो देखा वहां बनाए प्रशाशन के सारे नियम फेल नजर आएं कोई फोटो स्टेट की दुकान पर तो कोई बैंक के बाहर कोई ग्राहत सेवा केंडरी के बाहर एक दूसरे से सटके भारी संख्या में खड़े दिखाए दियें ना तो चेहरे पर मास्क ना ही सोचल डिस्टेंसिंग दिखाए दी आप सवाल ये उटता है कि अगर इन लोगों के कारण कोरोना का कोई सिकार होता है तो उसका जिम्मेदार कौन होगा सासन प्रशाशन कब तक जनता को बताएगी और समझाएगी क्या जनता की कोई जिम्मेदारी नहीं बनती यदि यही इस्तिती रहा तो निश्चित ही कोरोना जैसी महामारी का असरभारी संख्य में दिखाई पड़ेगा फिर इसका जिम्मेदार कौन होगा सासन प्रशाशन सरकार या फिर जनता या तो आने वाला वक्त ही बताएगा किन्तु या एक बड़ा सवाल प्रयाग एक्ष्प्रन्यूज के लिए शिवम नन्नत्रिपाठी की खास रिपोर्ट